अस्सलाम दोस्तों, आज से कुछ एक महीना पहले मैं बेस्ट मॉइस्चराइजिंग क्रीम के बारे में वीडियो बनाया था, तो बहुत सारे लोग उसमें पूछ रहे थे कि कौन सा बेस्ट क्रीम है जो कि दाग धब्बा के लिए सही रहेगा, जो malasma के लिए, Hyperpigmentation के लिए, यानी कि जो छाई वगैरह हो जाता है, खास करके लेडीज वगैरह में जो होता है काला काला दाग धब्बा हो जाता है, छाई वगैरह हो जाता है, और जो कि इससे बचने के लिए, इसको सही करने के लिए बेस्ट Whitening cream कौन सा है उसके बारे में बहुत सारे लोग पूछ रहे थे। तो आज का इस वीडियो में दोस्तों इसी बारे में आप लोगों को बताऊंगा। चलिए दोस्तों बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो में आप लोगों को Hiquin cream के बारे में बताऊंगा, hydroquinone 4% के बारे में बताऊंगा, जो कि स्पेशली ये क्रीम को मैं भी तकरीबन छः सात महीना पहले मैं इस्तेमाल किया था। अभी भी यहाँ पे देख सकते हैं थोड़ा सा इस्तेमाल किया था, तो मेरा जो कि यहाँ पे थोड़ा छाई हो गया था और जो कि मैं इसको इस्तेमाल किया था। दोस्तों malasma हो गया, क्लोस्मा हो गया, Hyperpigmentation हो गया, इसी तरह से जो है कि जो इसी तरह से छाया वगैरह हो जाता है गाल का साइड में, आंखों के नीचे, और जो कि बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम आजकल हो रहा है, खास करके लेडीज वगैरह में ऐसा प्रॉब्लम देखा जाता है। यहाँ पे जो कि काला दाग हो जाता है, इधर काला दाग हो जाता है, यानी फेस का किसी भी हिस्सा में अक्सर जो कि काला दाग हो जाता है। एक्नी वगैरह होता है, एक्नी होने के बाद जो कि एक्नी सही हो जाता है और वहाँ पे काला दाग सा रह जाता है, वहाँ पे ब्लैक हेड्स हो जाता है। इस तरह का, जैसा कि आप पिक्चर में देख सकते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस तरह का बहुत सारा लोगों का प्रॉब्लम होता है। सवाल आता है कि क्या hydroquinone यानी कि Hiquin को हर कोई इस्तेमाल कर सकता है फेस को Whitening करने के लिए? दोस्तों इसका जवाब है कि हर कोई इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। ये फार्मूला क्रीम है, ये टू परसेंट में आता है, फोर परसेंट में आता है। इसको जो है कि जहाँ पे दाग धब्बा है, जैसे कि मेरा यहाँ पे छाई था तो बस यहाँ पे इस्तेमाल करते थे, ठीक है दोस्तों। जहाँ पे प्रॉब्लम है, जिस जगह पे आपको जो है कि डार्क एरिया है, जिस जगह पे जो कि दाग धब्बा है, बस उसी जगह पे इस्तेमाल करना और रात को इस्तेमाल करना है। और दोस्तों ये क्रीम जो है कि हीट सेंसिटिव होता है, इसलिए जो है कि इसको गर्मी का टाइम में ज़्यादातर इस्तेमाल ना करें। और जो कि टू परसेंट होता है, फोर परसेंट होता है, अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है, थोड़ा बहुत प्रॉब्लम है तो आप टू परसेंट से भी इस्तेमाल कर सकते हैं। टू परसेंट यानी इससे जो कि थोड़ा लो पावर होता है। इसको इस्तेमाल करने के लिए किसी भी हर्बल साबुन, हर्बल फेस वॉश से आपको जो कि फेस को वॉश कर लेना है, धो लेना है। और उसके बाद जो है कि जब फेस थोड़ा ड्राई हो जाए, सूख जाए, तो इसको थोड़ा सा ले करके क्या करना है, जिस जगह इन्फेक्टेड एरिया है, जैसे यहाँ पे मेरा दाग है तो यहाँ पे लगाना है, बस यहाँ पे लगाना है, जहाँ पे छाई है वहाँ पे लगाना है, पूरा फेस में बिल्कुल भी नहीं लगाना है, इफेक्टेड एरिया में बस लगाना है। और पहला दिन आपको दस से पंद्रह मिनट इसको छोड़ देना, उसके बाद फिर से आपको फेस को सादा पानी से धो लेना है।
दूसरा दिन आप जो है कि इसको लगा के 20 मिनट या 25 मिनट इसको छोड़ देंगे। तीसरा दिन जो है कि इसको 30 मिनट छोड़ देंगे। चौथा दिन इसको एक घंटा, उसके बाद दो घंटा, उसके बाद 10-15 दिन के बाद इसको जो कि लगा के आप पूरा रात भी छोड़ देंगे तो प्रॉब्लम नहीं है। मगर धीरे धीरे जो है कि आपको चेक करना है। बहुत सारे लोगों का जो कि स्किन सेंसिटिव होता है तो प्रॉब्लम हो सकता है। जिन लोगों का स्किन ज़्यादा सेंसिटिव है तो इसको थोड़ा सा लगा करके, यहाँ पे लगा करके, अपना बॉडी का किसी पार्ट में लगा करके थोड़ा देर इसको छोड़ देना। उसके बाद आपको रिएक्शन देखना है कि इसका कुछ रिएक्शन तो नहीं हो रहा। अगर सही है तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको दिन में इस्तेमाल ना करें, अगर इस्तेमाल करना ही पड़े तो इसको लगा करके एस पी एफ फिफ्टी परसेंट का कोई भी जो है कि आप अच्छा सा सनब्लॉक क्रीम यूज करें, उसके बाद ही आप कहीं बाहर जाएं। इसको इस्तेमाल करने से अगर स्किन में रेडनेस आ जाता है या फिर जो है कि वहाँ के स्किन थोड़ा उधरने लगता है, निकल छाल निकलने लगता है या फिर हीट सेंसेशन होता है तो आप जो कि इस क्रीम को डिसकंटिन्यू कर दें और जो कि कोई भी अच्छा सा डर्माटोलॉजिस्ट को मिल करके आप जो कि सलाह ज़रूर लें। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आप लोगों को पसंद आया होगा। ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करें। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, गुड बाय, टेक केयर।